आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी है बहुत ही मज़ेदार कहानी है, सुनकर आपको बहुत मज़ा आएगा। उसके अलावा इस स्टोरी के अंदर आपको कई सारे नए इंग्लिश के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका Grammar का पार्ट है हम उसे बिल्कुल डिटेल में कवर करेंगे। तो एक एक स्ट्रक्चर को आप बहुत ही आसानी से सीख पाएंगे और साथ में समझ भी पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है the poor hermit and the miser woman. क्या मतलब हुआ? अ, दोस्तों हर्मिट का मतलब होता है साधु या फिर सन्यासी, उसे हर्मिट कहा जाता है। अ, और जो माइजर है वो एक, अ, नाउन है जिसका मतलब होता है, अ, कंजूस। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? The poor hermit and the miser woman, मतलब कि गरीब सन्यासी या कह सकते हैं गरीब साधु और, अ, कंजूस महिला। तो दोस्तों ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है और अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें और यदि आपको कोई नया वर्ड या फिर Grammar का नया स्ट्रक्चर मिले तो आप उसे नोट भी ज़रूर करें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। Once there was a poor and old hermit. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है ये सिंपल पास्ट का वाक्य है। सिंपल पास्ट का मतलब होता है जब हम किसी भी वाक्य में वॉज या वर का प्रयोग करते हैं हेल्पिंग वर्ब के रूप में और साथ में कोई भी नाउन या फिर एडजेक्टिव को लेकर वाक्य बनाते हैं, तो इस तरह का जो वाक्य है वो सिंपल पास्ट का वाक्य कहलाता है। और जब आप कोई भी सिंपल प्रेजेंट या सिंपल पास्ट में वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर किसी भी तरह की वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? वंस, एक बार, there was a poor and old hermit, मतलब एक बार एक गरीब और बूढ़ा साधु था। The villagers used to give him alms every day. क्या मतलब हुआ? और दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है यहाँ पर यूज्ड टू का प्रयोग किया गया है। यूज्ड टू का प्रयोग जब किया जाता है जब हम पास्ट में कोई भी ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहाँ पर हम कोई सी भी कंसिस्टेंसी दिखाना चाहते हैं, जहाँ हम ये शो करते हैं कि पास्ट में कोई भी व्यक्ति किसी काम को बराबर किया करता था, तो वहाँ पर यूज्ड टू का प्रयोग किया जाता है और यूज्ड टू के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों ये जो आप वर्ड देख रहे हैं ए एल एम एस, आर्म्स, इसमें जो एल है वो साइलेंट है तो आप इसको आर्म्स पढ़ेंगे और इसका मतलब होता है, अ, भीख। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? The villagers use to give him alms every day, मतलब जो विलेजर्स थे, विलेजर्स मतलब ग्रामीण या फिर गांव के लोग जो ग्रामीण थे, यूज टू गिव हिम, वह उसे दिया करते थे, आर्म्स भीख दिया करते थे, एवरी डे हर रोज़। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? अ, जो ग्रामीण थे वो उसे, अ, हर रोज़ भीख दिया करते थे। चलिए आगे देखिए।
The hermit had the habit of sharing his food with beggars and needy people. क्या मतलब है इस लाइन का? दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है the hermit had the habit, ये हमारा पास्ट का पॉजिटिव सेंटेंस है। जब आप पास्ट में कोई भी ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहां आप ये शो करते हैं कि पास्ट में किसी के पास कुछ था तो वहाँ पर हैड का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और जो इस तरह का वाक्य है वो पास्ट पॉजिटिव का वाक्य कहलाता है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? The hermit had the habit, मतलब कि जो साधु था हैड द हैबिट, उसकी आदत थी ऑफ शेयरिंग, शेयर करने की, मतलब कि साझा करने की। शेयर का मतलब होता है कि चीज़ को साझा करना, दूसरों के साथ बांटना, मतलब उसकी आदत थी बांटने की हिज फूड, अपने खाने को, विद बैगर्स मतलब भिखारियों के साथ, एंड नीडी पीपल। और दोस्तों नीडी एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है ज़रूरतमंद, और ज़रूरतमंद लोगों के साथ। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि जो हर्मिट था, जो साधु था, उसकी आदत थी कि वो अपने खाने को गरीब मतलब कि भिखारियों के साथ और ज़रूरतमंद लोगों के साथ वो उसे साझा किया करता था, उनके साथ वो बांटता था। चलिए आगे देखिए। Once he reached an old woman's house. और दोस्तों यहाँ वुमेन के बाद एपिस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया है जिसका मतलब होता है का के की। जब आप किसी के साथ कुछ जोड़ना चाहते हैं तो वहाँ पर एपिस्ट्रोफी एस का प्रयोग करना होता है जिसका मतलब है का के की। तो क्या मतलब हुआ? वंस एक बार, ही रीच्ड मतलब पहुंचा, ये रीच मतलब पहुंचना सेकंड फॉर्म है, वह पहुंचा एन ओल्ड वुमेन्स हाउस, एक बूढ़ी महिला के घर पर। She was a cruel woman and a miser. और दोस्तों ये भी हमारा सिंपल पास्ट का वाक्य है, और ये जो आप वर्ड देख रहे हैं क्रूअल, ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है क्रूर। तो क्या मतलब हुआ इसका? She was a, she was a cruel woman, मतलब वो एक क्रूर महिला थी, एंड अ माइजर और एक कंजूस। चलिए आगे देखिए। On asking for alms she gave some left over food to the hermit. क्या मतलब हुआ? अ, दोस्तों यहाँ पर आपको ये चीज़ नोट करनी चाहिए, आस्क का मतलब पूछना होता है, लेकिन जब आप आस्क के साथ फॉर को जोड़ें तो उसका मतलब पूछना नहीं, उसका मतलब होता है मांगना। तो आप इस चीज़ को आप नोट कर सकते हैं कि आस्क के साथ यदि फॉर को जोड़ा जाए तो उसका मतलब हो जाएगा मांगना। तो क्या मतलब हुआ? ऑन आस्किंग फॉर आर्म्स मतलब कि भीख मांगने पर she gave some left over food. और दोस्तों लेफ्ट ओवर फूड का मतलब होता है बचा खुचा खाना। तो उसने क्या करा, she gave, और ये गिव की सेकंड फॉर्म है, उसने दे दिया <clears throat> सम लेफ्ट ओवर फूड मतलब कुछ बचा खुचा खाना टू द हर्मिट, साधु का, तो साधु को। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि भीख मांगने पर उसने साधु को क्या दिया, she gave some left over food मतलब कुछ बचा खुचा खाना दे दिया उस साधु को।
आगे देखिए, the next day the hermit went to her house for food once again. क्या मतलब हुआ? द नेक्स्ट डे मतलब कि अगले दिन, द हर्मिट वेंट, और ये गो की सेकंड फॉर्म है। और दोस्तों ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है जहां वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ कि अगले दिन द हर्मिट, वो जो साधु था, वेंट टू हर हाउस, वो उसके घर गया, फॉर फूड, खाने के लिए मतलब भोजन के लिए, वंस अगेन, फिर एक बार। She gave food again unwillingly. और दोस्तों आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, अनविलिंगली ये एक एडवर्ब है और अनविलिंगली का मतलब होता है अनिच्छा से। जब व्यक्ति कोई भी कार्य तो करे लेकिन वो अपनी इच्छा से ना करे तब वहाँ पर अनविलिंगली का यूज़ किया जाता है, जिसका मतलब होता है अनिच्छा से। और ये एक एडवर्ब है और एडवर्ब का मतलब होता है किसी वर्ब की विशेषता को बताने वाला शब्द, तो उसे एडवर्ब कहा जाता है। और आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं अनविलिंगली। तो क्या मतलब हुआ? She gave food again unwillingly, मतलब उसने दोबारा खाना दिया, अनविलिंगली मतलब उसने uh, अनिच्छा से दिया। इसका मतलब ये कि उसने खाना तो दिया लेकिन अपनी उसने इच्छा से नहीं दिया, अनिच्छा से दिया। With a heavy heart, with a heavy heart मतलब एक भारी मन से, हैवी हार्ट मतलब विद एक, मतलब एक भारी मन से उसने वो खाना दिया जिस उसकी इच्छा नहीं थी। On seeing the hermit on the third day, on seeing the hermit on the third day मतलब कि uh, उस साधु को देखकर, on, on the third day, तीसरे दिन, the old woman got irritated. और दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है इरिटेटेड, इसका मतलब होता है खींच जाना, चिढ़ जाना, और ये एक एडजेक्टिव है। और दोस्तों मैं आपको यहाँ एक बात बताना चाहूँगा कि जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाएं जहाँ पर आप एडजेक्टिव को वर्ब के रूप में प्रयोग करते हैं तो उसके लिए आपको एक सपोर्टिंग वर्ब का प्रयोग करना होता है, आप उसे डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर सपोर्टिंग वर्ब के रूप में गेट का प्रयोग किया गया है और ये पास्ट इंडेफिनिट है तो गेट की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, गॉट। तो क्या मतलब हुआ? ऑन द थर्ड डे मतलब कि तीसरे दिन, the old woman got irritated, ये जो बूढ़ी महिला थी गॉट इरिटेटेड, वो चिढ़ गई। She, she mixed poison in rice and gave it to him. क्या मतलब हुआ? शी मिक्स, मिक्स का मतलब होता है मिला देना, कुछ मिलाना, तो उसने मिला दिया। मिक्स क्या करते हैं? पॉइजन, मतलब पॉइजन मतलब जहर, उसने जहर मिला दिया इन राइस, चावल में, and gave it to him, और उसने उसे वो, उसने उसे वो दे दिया। और ये इट जो है वो उन चावलों के लिए यूज़ किया गया। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? She mixed poison in rice, उसने चावल, उसने मतलब जहर मिला दिया चावल में, and gave it to him, और उसे ये, उसे वो दे दिया। चलिए आगे देखिए, the hermit reached her hut and was about to eat the food.
She had given to him. क्या मतलब हुआ? The hermit reached her hut. और दोस्तों यहाँ पर ये हर है और ये मुझे लगता है ये शायद बाई मिस्टेक मे बी प्रिंट की कोई मिस्टेक है, तो आप इसे हर ना समझें, आप इसे हिज के तौर, तौर पर यूज़ करें, क्योंकि जब किसी मेल के साथ कुछ जोड़ा जाता है तो वहाँ पर हर नहीं लगाया जाता है, वहाँ पर हिज लगाया जाता है। तो आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए कि यहाँ पर हर लिखा है लेकिन आप इसके हिज ही समझें। तो क्या मतलब हुआ? The hermit reached his hut, मतलब जो हर्मिट था, साधु था, वो अपनी हट पर, हट का मतलब था झोंपड़ी, वो अपनी झोंपड़ी पर पहुंचा and was about to eat the food. और दोस्तों यहाँ पर वॉज अबाउट टू का प्रयोग किया गया, ये एक अच्छा स्ट्रक्चर है, आप इसे नोट कर सकते हैं। जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहां आपके वाक्य की टेल पर वाला था, वाली थी, वाले थे हो, तब वॉज अबाउट टू का प्रयोग किया जाता है। तो आप इस चीज़ को भी नोट कर लीजिए जब कोई भी ऐसा वाक्य बनाए, जैसे मान लीजिए वाक्य बनाते हैं वह पार्क जाने वाला था, तो आप इस स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे, he was about to go to park. तो जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाएं जहां पर वाला था, वाली थी तरह के शब्द आपके वाक्य की टेल पर हो, तो वहां पर वॉज अबाउट टू का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में। तो क्या मतलब हुआ? The hermit reached her his hut, मतलब जो हर्मिट था, साधु था, वो अपनी झोंपड़ी पर पहुंचा and was about to eat the food, और वो uh, उस खाने को खाने वाला था, was about to eat the food she had given to him, जो उसने उसे दिया था। और दोस्तों इस वाक्य में हैड के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है और मैं आपको बताना चाहूँगा जब किसी भी वाक्य में हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो वो पास्ट परफेक्ट का वाक्य बन जाता है। तो ये हमारा पास्ट परफेक्ट का वाक्य है। तो इस पूरी लाइन का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि जो साधु था वो अपनी झोंपड़ी पर पहुंचा और वो उस खाने को खाने वाला था जो उस जो उसने उसे दिया था। और यहाँ जो शी है वो उस बूढ़ी महिला के लिए यूज़ किया गया, तो मतलब जो उसने उसको दिया था। चलिए आगे देखिए, अब हमें आगे पता लगेगा कि आगे क्या होता है। जस्ट देन, और जस्ट देन को भी आप नोट कर सकते हैं। जस्ट देन का मतलब होता है तभी। Just then a young man came and said, और ये कम की सेकंड फॉर्म में केम मतलब जस्ट देन मतलब तभी, अ यंग मैन एक जवान आदमी, एक, एक कह सकते हैं एक नवयुवक, केम आया, एंड सैड और कहा, आई एम हंग्री। और दोस्तों ये जो आप वाक्य है देख रहे हैं आई एम हंग्री, ये हमारा सिंपल प्रेजेंट का वाक्य है। सिंपल प्रेजेंट का मतलब होता है जब आप वर्तमान में कोई भी ऐसा वाक्य बनाएं जहां पर आप सिर्फ नाउन या एडजेक्टिव को लेकर वाक्य बनाएं और साथ में इज एम आर का प्रयोग करें हेल्पिंग वर्ब के रूप में, तो इस तरह का वाक्य सिंपल प्रेजेंट का होता है जहां पर किसी भी प्रकार की वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? आई एम हंग्री, मैं भूखा हूँ। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि तभी एक जवान लड़का मतलब जवान आदमी आया और उसने कहा, क्या कहा? आई एम हंग्री, मैं भूखा हूँ। Can you feed me something. और आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, फीड का मतलब होता है खिलाना और ये एक वर्ब है और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। Can you feed me something, क्या, और दोस्तों ये इंट्रोगेटिव है और यहाँ इंट्रोगेटिव मार्क चिन्ह भी है।
और जब आप कोई भी इंट्रोगेटिव वाक्य बनाना चाहते हैं तो वहाँ पर हेल्पिंग वर्ब को पहले लिखा जाता है। तो कैन का प्रयोग किया गया हेल्पिंग वर्ब के रूप में। Can you feed me something, क्या आप मुझे कुछ खिला सकते हो। चलिए आगे देखिए। The hermit gave away all the rice to that young man. तो क्या मतलब हुआ? और गेव अवे का मतलब, गेव अवे की सेकंड फॉर्म में गेव अवे जिसका मतलब होता है दे देना। तो क्या मतलब हुआ? The hermit gave away all the rice to that young man, मतलब जो साधु था उसने आ, दे दिया all away all the rice, मतलब सारे चावलों को उसने दे दिया किसे? टू दैट यंग मैन, उस जवान आदमी को। चलिए आगे देखिए। The young man ate the poison rice and died instantly. क्या मतलब हुआ? द यंग मैन, ये जो यंग मैन था मतलब नवयुवक था, जवान आदमी था, एट, और आप इसे नोट कर सकते हैं ये ईट की सेकंड फॉर्म है क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है तो यहाँ सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। The young man ate the poison rice, ये जो जवान आदमी था उसने खा लिया, क्या खा लिया? द पॉइजन राइस। और पॉइजन का मतलब होता है विषाक्त, जहरीला, एडजेक्टिव है, आ, मतलब जहरीले चावलों को खा लिया, एंड डाइड, और मर गया, उसकी मृत्यु हो गई इंस्टेंटली। इंस्टेंटली मतलब तुरंत, और ये एडवर्ब है, आप इसे नोट कर लीजिए। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि उस जवान आदमी ने वो जो जहरीला चावल थे उनको खा लिया एंड डाइड इंस्टेंटली, और उसकी तुरंत वह मर गया, उसकी तुरंत उसकी मृत्यु हो गई। चलिए आगे देखिए। The young man was the old woman's son, और यहाँ वुमेन के बाद एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया जिसका मतलब है काके की। The young man was the old woman son, और ये भी हमारा सिंपल पास्ट का वाक्य है। क्या मतलब हुआ इस लाइन का कि जो यंग मैन था मतलब ये जो नवयुवक था, जवान आदमी था, was the old woman son, वो बूढ़ी महिला का बेटा था। And had returned after a long journey, और यहाँ पे हैड के साथ थर्ड फॉर्म है, ये भी पास्ट परफेक्ट का वाक्य है। एंड हैड रिटर्न, और वो लौटा था आफ्टर ए लॉन्ग जर्नी, और मतलब एक बहुत लंबी यात्रा के बाद, ऑफ मैनी डेज, कई दिनों की। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि जो ये जो जवान आदमी था वो उस बूढ़ी महिला का बेटा बेटा था आ, जो कि लौटा था आफ्टर ए लॉन्ग जर्नी, मतलब एक बहुत लंबी यात्रा के बाद, ऑफ मैनी डेज, कई दिनों की लंबी यात्रा के बाद जो लौटा था। सो, इसलिए the evil women's plan, evil का मतलब होता है दुष्ट, तो ये जो आ, मतलब इस दुष्ट महिला का जो प्लान था, योजना थी, रिजल्टेड, वो परिणाम हो गया। रिजल्ट का मतलब तो परिणाम होना, मतलब कि परिणाम हो गया किसमें, in loss of her only son, उसके आ, मतलब अपने इकलौते बेटे बेटे के नुकसान के रूप में। चलिए दोस्तों, अब इस जो कहानी का जो मॉरल है हम वो भी एक बार देख लेते हैं, इस कहानी का क्या मॉरल है। Evil has an evil end, क्या मतलब हुआ?
इविल का मतलब होता है किसी प्रकार की बुराई। तो क्या मतलब हुआ moral? Evil has an evil end, मतलब बुराई का एक जो अंत होता है, evil has an evil end मतलब वो बुरा ही होता है। तो दोस्तों ये आज की एक बहुत छोटी सी कहानी थी, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ जो कहानी का मॉरल है, जो कहानी का संदेश है, वो हम सब लोगों के लिए बहुत ही बड़ा है और हमें इसमें बहुत कुछ सीखने वाली बात है। जैसा हमने देखा कि वो जो बूढ़ी महिला थी वो आ, आ, उसने जहरीला खाना उस साधु को दिया और यदि वो साधु उस खाने को खाता तो उसकी मौत हो जाती, लेकिन शायद उस बूढ़ी महिला के जो आ, मतलब जो उसका कर्म था वो उसके आगे आया और उस बूढ़ी महिला का आ, बेटा ही उन चावलों को खाकर उसकी मृत्यु हो गई, जिससे हमें पता लगता है कि यदि हम कोई बुरा काम करते हैं तो उसका अंजाम भी बुरा ही होता है। तो दोस्तों ये आज की एक बहुत छोटी सी कहानी थी और मैंने पूरी कोशिश की है यहाँ पे आपको हर वर्ड की मीनिंग समझाने की, अच्छे से एक्सप्लेन करने की। यदि आपको कहानी अच्छी लगी हो और मेरा पढ़ाने का प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताएं यदि कोई सुझाव हो और यदि आपने आज की इस स्टोरी में कोई भी वर्ड या फिर कोई भी Grammar का स्ट्रक्चर सीखा हो तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, मुझे आपका इंतज़ार रहेगा। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.